यूपी की 9 विधानसभा सीटों पर उपचुनाव हो रहे हैं। इसमें संगम नगरी prayagraj की फूलपुर विधानसभा सीट पर भी उपचुनाव की उल्टी गिनती शुरू हो गई है। नामांकन वापसी के बाद इसमें सपा की ओर से मोहम्मद मुस्तफ़ा सिद्दीकी, बीजेपी की ओर से दीपक पटेल समेत कांग्रेस के बागी प्रत्याशी यहां पर सुरेश चंद यादव, कुल 12 प्रत्याशी चुनाव मैदान में हैं। सभी यहां पर दमखम दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन जो मुख्य मुकाबला है वो बीजेपी और इंडिया गठबंधन के बीच यहां पर माना जा रहा है। लेकिन जो दूसरी पार्टियां हैं, चाहे वो आज़ाद समाज पार्टी हो, बसपा हो, वो भी यहां पर बड़े बड़े दलों का खेल बिगाड़ने के लिए मौजूद हैं। हमारे साथ फूलपुर विधानसभा सीट से कुछ लोग मौजूद हैं, जिनमें बीजेपी, कांग्रेस, इसके अलावा समाजवादी पार्टी और राजनीतिक विश्लेषक भी हैं, वरिष्ठ पत्रकार भी हैं। उनसे हम बातचीत करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर इस सीट पर क्या मुद्दे हैं और क्या इस सीट का गणित है। सबसे पहले हम समाजवादी पार्टी के पास चलते हैं। अजीत यादव जी जो समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता हैं, उनसे बातचीत करते हैं। अजीत जी, बताइए कि अब फूलपुर का काउंटडाउन शुरू हो गया है, किस तरह के मुद्दे यहाँ पर हैं और किस तरह से आप दावा कर रहे हैं इस सीट पर?
समाजवादी पार्टी का नारा है पीडीए का कि जुड़ेंगे तो जीतेंगे, और ये हम लोग 2024 के लोकसभा चुनाव में पीडीए के लोग जुड़े थे और समाजवादी पार्टी 37 सीट जीत के सबसे बड़ी पार्टी के रूप में उभर करके आई। और जहां तक फूलपुर की बात है, खासतौर से 2022 के विधानसभा चुनाव में 2500 वोट से लगभग प्रवीण पटेल जी जीते थे और 24 में 18,000 वोट से लोकसभा के चुनाव में समाजवादी पार्टी ने फूलपुर से ही प्रवीण पटेल को जो है हम लोगों ने हराया फूलपुर में।
2723 वोटों से।
तो इस समीकरण को देखते हुए लग रहा है कि फूलपुर की सीट को समाजवादी पार्टी जीतने जा रही है और हम लोग 18,000 से नहीं, इस बार 28,000 से हराने का काम करेंगे फूलपुर की विधानसभा सीट पर।
देखिए, बड़ा दावा है, संजय गुप्ता जी हमारे साथ हैं जो बीजेपी के वरिष्ठ नेता हैं, दावा कर रहे हैं कि अब आपके बटोगे कटोगा के भी जवाब लेकर आए हैं, जुड़ेंगे तो जीतेंगे, और ये दावा है कि 28,000 से इस सीट को जीत रहे हैं। क्या कहेंगे इसको लेकर?
ये जुड़ेंगे तो जीतेंगे, तो इनका मतलब आप समझिए कि जुड़ेंगे जीतेंगे में क्या है। ये जोड़ना किसको चाहते हैं? माफियाओं को, बिल्डर जो जमीन कब्जा करने वाले लोगों को, गुंडों को, मवालियों को, यही जोड़ करके जीत का जो है अपना दायरा तय करते हैं। लेकिन हम सभी जानते हैं कि फूलपुर विधानसभा में भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने बहुत ज़्यादा काम किया है। उस काम के बल पे, विकास के बल पे, अब आने वाले जो ये अपना कुंभ का मेला है उसके विकास को देखते हुए जनता ने मन बनाया है। अब हम ये भी जानते हैं कि अलग अलग चुनाव का अलग अलग ट्रेंड होता है। फूलपुर में जब अभी ये बता रहे हैं कि हमने 18,000 जीता है, लेकिन अब लोकसभा में, लेकिन जब ट्रेंड चेंज होता है, लोकल मुद्दे आ जाते हैं, तो उस समय जो है फिर वोटर का जो परसेंटेज होता है वो भी चेंज होता है।
लोकसभा में तो ये लोकल मुद्दे पर चुनाव होगा,
लोकल मुद्दे पर विकास मुद्दे चुनाव होगा।
लोकल मुद्दे और विकास के मुद्दे पर चुनाव। क्या नाम है आपका और क्या लगता है कि फूलपुर का जो उपचुनाव है किस विषय पर, किस मुद्दे पर लड़ा जा रहा है और कौन यहाँ पर भारी पड़ेगा, किसका पलड़ा भारी होगा?
सामाजिक समरसता पे चुनाव होने जा रहा है। निश्चित रूप से बाबा की सरकार ने माफियाओं को, उल्टे सीधे कर्म करने वाले लोगों पे शिकंजा कसा है। उससे खलबला के समाजवादी पार्टी ने जो भी बुराई है सरकार की कर रही है, निश्चित रूप से सुशासन पे और विकास पे इस चुनाव होने जा रहा है और भारतीय जनता पार्टी विजय निश्चित करेगी।
और भी लोग हैं और हमारे साथ सबसे बड़ी बात कांग्रेस की तरफ से पक्ष रखने के लिए पवन द्विवेदी जी हैं। ये बताइए कि कांग्रेस के बागी भी यहाँ पर चुनाव लड़ रहे हैं, सुरेश चंद यादव, वो माने नहीं, हालांकि पार्टी उन्होंने 6 साल के लिए निष्कासित कर दिया। क्या लगता है आपको, क्या समीकरण बन रहा है?
कोई मतलब नहीं है सुरेश भाई के लड़ने लड़ाने से। मेन जो चुनाव हो रहा है भाजपा और सपा में है, इन दोनों में बसपा भी लड़ रही है, लेकिन वो सिर्फ वोट काटेगी, कुछ सपा का कुछ बीजेपी का काटेगी, बाकी कोई औचित्य नहीं है इनमें।
आजाद समाज पार्टी भी यहाँ पर मैदान में।
नहीं, कोई मतलब नहीं इन सब का। जब ये सब तो चुनाव के समय आते हैं, उसके पहले कभी दिखाई नहीं देते। इसका भी इन पे उल्टा असर पड़ेगा।
राजीव मिश्रा जी हैं जो कि समाज सेवी हैं, समाज में सक्रिय रहते हैं। क्या सिनेरियो देख रहे हैं फूलपुर विधानसभा सीट को लेकर, किस तरह से राजनीतिक समीकरण बन रहे हैं? अब काउंटडाउन शुरू हो गया है, बहुत ही कम दिन बचे हैं वोटिंग में,
निश्चित रूप से आप अगर देखें जो है लोकसभा का जो पिछला चुनाव था, कई चीज़ें थी, मुद्दे थे जिस पे जनता को नाराजगी थी, लेकिन अब आने वाला जो ये विधानसभा जो 9 सीटों पर जो हो रहा है उसमें माननीय मुख्यमंत्री जी की और उप मुख्यमंत्री जी की नाक पे है और उनको अब इस सीट पे जो चुनाव जीतना है, हर हाल में जीतना है। और मुझे लगता है कि जो हमारे योगी जी की जो सरकार है वो और शासन जो उनका चल रहा है वो कहीं ना कहीं पर
वो फैक्टर काम करेगा।
दिखता है, बिल्कुल बिल्कुल फैक्टर काम करेगा।
हमारे साथ राजनीतिक विश्लेषक भी हैं डॉक्टर शैलेश कुमार यादव जी। आप ये बताइए कि किस तरह से देखते हैं पूरे चुनाव को, किस मुद्दे पर ये लड़ा जा रहा है, किसके बीच यहाँ पर फाइट दिख रही है और किस जो है करवट ये ऊट बैठने जा रहा है?
करवट किधर बैठेगा ये तो मैं नहीं बता सकता। इतना बता सकता हूँ कि जो चुनाव है दोनों दो ध्रुवी है। एक तरफ से भारतीय जनता पार्टी अलायंस, दूसरी तरफ समाजवादी पार्टी अलायंस, जिसमें कांग्रेस है और उधर अपना दल है। और दोनों प्रत्याशी अपने अपने दमखम के साथ, निश्चित रूप से समाजवादी पार्टी के जो प्रत्याशी हैं उनकी कुछ कमियां रही होंगी, वो हारे होंगे। फिर सरकार की कुछ नाकामी रही हो तो भाजपा हारी होगी। वर्तमान समय में दोनों तरफ मुद्दे जीवित हैं। एक तरफ विकास का मुद्दा है, एक तरफ रोजगार का मुद्दा है, शांति व्यवस्था का मुद्दा है। और सबसे बड़ी बात यह है कि जो बसपा का प्रत्याशी लड़ रहा है वो बसपा का प्रत्याशी किस हद तक स्वजाति वोटों को तोड़ने का काम कर सकता है और वो कितनी सेंध बहुजन समाज पार्टी के जो मूल वोटर हैं वो उसके साथ जा सकते हैं। अगर वह स्वजाति वोटों को तोड़ने में कामयाब होगा, खासकर सवर्ण वोटों को, तो उसका नुकसान भारतीय जनता पार्टी को उठाना पड़ेगा। और बसपा के वोटर में सेंध लगाएगा तो उसका नुकसान समाजवादी पार्टी को होगा, क्योंकि समाजवादी पार्टी जिस मुद्दे के साथ पीडीए के फार्मूले पर चल रही है तो वो पीडीए में दलित भी है। अगर दलित खिसकेगा तो समाजवादी पार्टी को नुकसान होगा। फिर भी जो चुनाव होते हैं, उपचुनाव होते हैं, वो सरकार के चुनाव होते हैं और सरकार के चुनाव का फ़ायदा उपचुनाव में सरकार को होता दिखता है। लेकिन मुद्दे भी जीवित है। अगर वह मुद्दे जो लोकसभा के मुद्दे हैं अभी तक अगर जीवित होंगे तो उसका नुकसान भारतीय जनता पार्टी को उठाना पड़ सकता है।
देखिए, अच्छा विश्लेषण किया आपने कि अगर जो मुद्दे जीवित होंगे तो लोकसभा चुनाव में जिस तरह का सीनरियो बना था वो स्थिति आ सकती है। लेकिन अगर ये सत्ता का चुनाव उपचुनाव होता है और अगर उपचुनाव उन तमाम विकास के मुद्दे पर, कानून व्यवस्था के मुद्दे पर लड़ा गया तो बीजेपी को भी इसका फायदा हो सकता है। अजीत जी, सबसे पहले ये जानेंगे कि 2012 के बाद समाजवादी पार्टी ने इस सीट पर जीत का स्वाद नहीं चखा है। इस बार आप कैसे ये मान सकते हैं कि उपचुनाव जो कि सत्ता का चुनाव होता है, राजनीतिक विश्लेषक भी बता रहे हैं, आपका पलड़ा भारी है?
उपचुनाव में नागेंद्र सिंह पटेल जी यहीं फूलपुर लोकसभा से और केशव प्रसाद मौर्य जी की सीट थी, हम लोगों ने हराया। और एक मिनट, गोरखपुर सीट से भी हम लोगों ने योगी जी की सीट पर संजय निषाद के बेटे प्रवीण निषाद जी को लड़ा करके जिताया।
3 लाख से ज्यादा वोटों से keshav maurya जी जीते थे।
उपचुनाव भी हम जीते हैं और विधानसभा में भी हम उपचुनाव जीते हैं। मुद्दा बेरोजगारी इस समय सबसे बड़ा मुद्दा है और इलाहाबाद में जो छात्र रहते हैं, प्रतियोगी छात्र रहते हैं, पर डे कोई न कोई लड़की सुसाइड नोट लिख करके, कोई न कोई लड़का सुसाइड नोट लिख करके, जो आईआईटी की तैयारी करते हैं, जो मेडिकल की तैयारी करते हैं, जो पीसीएस की तैयारी करते हैं, जो एसएससी की तैयारी करते हैं और यहाँ तक कि जो पुलिस की भी तैयारी कर रहे हैं, लड़के सुसाइड नोट करके मर रहे हैं, आत्महत्या कर रहे हैं और वो जो माँ बाप उनका खर्चा नहीं दे पा रहे हैं, लोग परेशान हैं। और किसान आंदोलन इतना बड़ा मुद्दा है, जो किसान इस देश में मर गए 700 से ज़्यादा, 800 से ज़्यादा, और उन किसानों के परिवार को आज तक सरकार ने मुआवजा नहीं दिया। और कभी देखिए हिरासत में जो मौतें हो रही हैं, पुलिस किस तरीके से पुलिस की गुंडागर्दी बढ़ गई है। भाई साहब कह रहे थे जीरो टॉलरेंस के तहत काम कर रहे हैं। लखनऊ में योगी की कुर्सी के नीचे एक दलित परिवार के लड़के को पुलिस मार डालती है और मोहित पांडे को भी ले जा करके हिरासत में मात्र 600 रुपए की लड़ाई थी, चाहती तो पुलिस समझौता करा देती, लेकिन ले जा करके पुलिस हिरासत में मारने का काम करते हैं। और अपराधियों की जो लोकल बात है, यहीं पर हम नाम नहीं लेना चाहते हैं, एक अपराधी को राज्यपाल के द्वारा माफी दिया गया है, जो सबसे पहले इलाहाबाद में अगर AK-47 चलने का काम किया था तो उस अपराधी और माफिया ने चलाने का काम किया था। माफियाओं को छोड़ने का काम तो भाजपा के लोग करते हैं। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी, जिनके ऊपर संगीन अपराध की धाराएं लगी हुई थी, वो अपना मुकदमा वापस लेते हैं और उप मुख्यमंत्री जी जो हैं ये भी अपना मुकदमा वापस लेने का काम करते हैं। समाजवादी पार्टी ने मांग किया, akhilesh yadav जी ने मांगा कि आप टॉप 10 अपराधियों का नाम दीजिए। आज तक भाजपा की सरकार ने टॉप 10 अपराधियों का नाम दिया। इनके अपराधी जो है खुलेआम क्रिकेट खेलने का काम करते हैं, ये स्वजाति अपराधियों को बढ़ाने का काम करते हैं और पीडीए के लोगों को पुलिस हिरासत में ले जाकर के मारने का काम करते हैं। जनता ये सब देख रही है। और 69,000 शिक्षक भर्ती में किस तरीके से पीडीए के नौजवान परेशान है, दलित पिछड़ा के नौजवान परेशान है, आज तक उनका हक नहीं दिया गया है। तो सारे के सारे लड़के आकर के 9 सीटों पर प्रचार कर रहे हैं, जो लोकसभा में हराने का काम किए थे, ये उपचुनाव में हराने का काम करेंगे।
आपके आरोपों पर संजय जी से जवाब लेते हैं। संजय जी बताइए, तमाम आरोपों की झड़ी अजीत यादव जी ने लगा दी है, तमाम मुकदमे वापसी पर, रोजगार के मुद्दे पर, कानून व्यवस्था के मुद्दे पर, हिरासत में मौत पर तमाम सवाल उठाए जा रहे हैं।
हम सभी देख रहे हैं पूरे प्रदेश में अपराधियों की क्या स्थिति है। जो आरोप समाजवादी पार्टी के हमारे साथी लगा रहे हैं, जरा इनसे पूछे कि इनकी सरकार के समय क्या था। यहाँ पर अपराधियों के बोलबाला था, अपराधी पूरी सरकार चला रहे थे और अधिकारी ये थाने के अंदर इन्हीं के कार्यकर्ता सीओ और एसओ को पीटते थे जाकर के, जो चाहते कुर्सी पर एसओ खड़ा रहता था, इनके कार्यकर्ता जिलाध्यक्ष कुर्सी पर बैठा करते थे। और ये लोग बात कर रहे हैं आज की तारीख में कि यहाँ पर अपराध का बोलबाला है।
विधायक पिट रहे हैं,
अरे आज की तारीख में जनता से पूछे, महिलाओं से पूछे जो 12 बजे रात, 2 बजे रात भी शादी से लौट करके आती हैं पूरा गहना पहन करके, उनसे पूछे कि पहले रिक्शे के पीछे पीछे घर के कोई ना कोई आदमी चला करता था कि हमारी घर की महिलाएं जो है हमारे घर तक पहुंच जाएं।
खीरी लखीमपुर में विधायक पिट गए, सांसद और विधायक पिट जा रहे हैं।
लेकिन आज क्या तारीख है कि महिलाएं बेखौफ घूम रही है। ये है जी जीरो टॉलरेंस, ये है अपराध में कमी। और टॉप 10 की बात आप कर रहे हो, टॉप 10 तो धीरे धीरे कर खत्म होता जा रहा है। टॉप 10 बचा कौन है अब? ये भारतीय जनता पार्टी की सरकार और योगी जी की सरकार की देन है कि बड़े बड़े माफिया बिल में घुस गए हैं या उत्तर प्रदेश छोड़ भाग गए हैं, नहीं तो भगवान को प्यारे हो गए हैं।
हम बताएंगे।
ठीक है, ठीक है। आपको क्या लगता है कि जो जिस तरह के आरोप लगाए जा रहे हैं समाजवादी पार्टी से, इसमें कितनी सच्चाई है और क्या फर्क पड़ेगा इसका चुनाव में, उपचुनाव में?
ये निराधार है। समाजवादी पार्टी की सरकार में आम जनता देख चुकी है कि समाजवादी पार्टी की सरकार परिवार की पार्टी है और परिवार के हिसाब से तय होता है उत्तर प्रदेश में कि किसको क्या दिया जाएगा। भर्तियों की बात किया जाए तो शिवपाल जी के यहाँ लिस्ट तैयार होती है कि कितने हमको यादव भरना है, कितने मुस्लिम भरना है। वहाँ पे जातिवादी व्यवस्था है, टोटली परिवार की व्यवस्था है। और हमारे साथी ने एक आरोप लगाया कि उदयभान जी का सरकार से इससे कोई मामला नहीं है। ये राज्यपाल न्यायिक पद होता है और राज्यपाल ने अपना वो लिया और राज्यपाल का मामला, उससे सरकार का कोई लेना देना नहीं है।
ठीक है, सरकार का कोई लेना देना नहीं है। और भी लोगों से रिएक्शन लेते हैं जिस तरह की बातें कही जा रही हैं। अगर हम देखें तो 2012 के बाद समाजवादी पार्टी फूलपुर सीट पर नहीं जीती, हालांकि 4 बार उनका विधायक रहा है। इस बार उपचुनाव में कितनी संभावना लगती है?
देखिए सर्वेश जी, ऐसा है ना कि सभी पार्टियां, ये देश का बड़ा दुर्भाग्य है कि सभी पार्टियां केवल जो है जात के नाम पर जो है वोट मांगती हैं। अगर आप फूलपुर में देखिए तो पटेल को वोट आपने टिकट दे दिया। यही भारतीय जनता पार्टी की ही सरकार में बहुत से ऐसे कार्यकर्ता हैं जो काफ़ी पुराने कार्यकर्ता हैं, लेकिन उनको आगे बढ़ाने का काम नहीं होता। लेकिन जो अभी जिस भी तरीके से वो पार्टी में शामिल होता है और वो अपने पद का इस्तेमाल करके उसको टिकट मिल जाता है। तो ये समस्या हर पार्टी की है, आप चाहे सपा में हो, चाहे बसपा में हो, चाहे भारतीय जनता पार्टी में हो। तो यहाँ पर जो मुद्दा होगा कि विकास का मुद्दा होगा और जो माननीय योगी जी की जो सरकार है, जो शासन है उनका, निश्चित रूप से माफियाओं पे लगाम लगी है, इसमें कोई दो संशय नहीं है।
ठीक है, ठीक है, माफियाओं पर लगाम लगी। क्या लगता है आपको कि फूलपुर उपचुनाव जो अब काउंटडाउन शुरू हो गया है, बहुत ही कम दिन बचे हैं वोटिंग में, किस तरह जो है जनता का मूड क्या दिख रहा है?
देखिए, अभी जब तक पेटी नहीं खुलेगी, ईवीएम नहीं, तब तक कहा नहीं जा सकता, लेकिन ये भाजपा के लिए दिक्कत ही है। उपचुनाव में एक तरफ तो बेरोजगारी मुद्दा है, कानून व्यवस्था भी एक तरह से कि बड़े अपराधियों में खास कुछ चुने हुए लोगों के खिलाफ ही कार्रवाई, सभी खिलाफ कार्रवाई, सड़कें पूरी खराब थी, अब कुंभ मेले की वजह से बन रही, 5 साल नहीं बनी है, ये सब जो कहीं कहीं इनके लिए थोड़ा दिक्कत होगी बीजेपी के लिए।
हमारे साथ राजनीतिक विश्लेषक हैं डॉक्टर शैलेश जी, आपसे जानना चाहेंगे कि दो बातें आ रही हैं। एक तो सीएम योगी आदित्यनाथ ने जो कहा था कि बटोगे तो कटोगे, और अब समाजवादी पार्टी कर रही कि अगर जुड़ेंगे तो जीतेंगे, तो क्या अब पूरी लड़ाई जो है विकास से, तमाम मुद्दों से हटकर इसी पर चली आई है?
कोई भी पॉलिटिकल पार्टी जो उनके वोट बैंक होते हैं उनको एड्रेस करके अपना काम करती है। माननीय मुख्यमंत्री ने जो कहा है वो उनका सीधा सीधा इशारा किसी धर्म विशेष की तरफ है। और भारत में यह नई राजनीति नहीं है, धर्म के आधार पर, जाति के आधार पर, क्षेत्र के आधार पर जब से देश स्वतंत्र हुआ तब से राजनीति हो रही है और होगी। कोई भी पॉलिटिकल पार्टी कोई संत महात्मा नहीं होती, अपने वोट बैंक को एड्रेस करती है। रह गई बात कि वह वोट बैंक कितना प्रभावित होता है, तो धर्म का चाहे जाल हो चाहे जाति का जाल हो, कितना हम फंसा लेते हैं इस फंसाने में। और विकास देखिए कहीं मुद्दा नहीं रहता, दो चार बार कहता। अब उत्तर भारत की खासतौर से राजनीति उत्तर प्रदेश और बिहार की, वह जाति और धर्म आधारित है। तो जितना आप अपने सांचे में जितना आप खींच लीजिए, धर्म के आधार पर खींच लीजिए चाहे जाति के आधार पर खींच लीजिए। रह गई बात, सबसे बड़ा मुद्दा मुझे जो दिखता है कि युवा वर्ग में वह है बेरोजगारी। और बेरोजगारी दर इतनी बढ़ रही है कि उसका आक्रोश जनता में दिखता है, खासतौर से युवाओं में। वहीं दूसरी तरफ जो सरकार की ऐसी नीतियां हैं जिससे घर का जो छोटा तबका है वो प्रभावित है, जैसे अनाज है तो निःशुल्क अनाज जो मिल रहा है तो उसको लगता है कि मुझे कुछ मिल रहा है, पिछली सरकारें नहीं दे पाती, तो वो इफेक्ट कर रही है। दूसरा तरफ जो युवा है उसको बेरोजगारी इफेक्ट कर रही है। तो इस द्वंद्व में दोनों जो दो ध्रुव है दोनों फंसे हुए हैं और कौन ज़्यादा बेहतर कर पाएगा उसके ऊपर डिपेंड होगा कि भारतीय जनता पार्टी जीतेगी समाजवादी पार्टी जीत पाएगी।
मतलब कांटे का मुकाबला होगा, ये कह सकते
कांटे का मुकाबला निश्चित रूप से। और उत्तर प्रदेश में आप लोकसभा देख लीजिए, लोकसभा से शुरुआत हुई है कि चाहे वो स्थानीय स्तर के चुनाव हो, चाहे विधानसभा के, चाहे लोकसभा के, दो ध्रुवीय चुनाव हुए हैं, तीसरा कोई है नहीं। जिस जिधर पड़ रहा है, कहीं 1000 में, कहीं 2000, कहीं 5000, कहीं 10,000, इससे आगे पीछे। हाँ, निश्चित रूप से एज लोकसभा में जो समाजवादी पार्टी और कांग्रेस के अलायंस ने लिए बनाया था, अगर वो एज मौजूद रहता है तो निश्चित रूप से नुकसान भारतीय जनता पार्टी को उठाना पड़ेगा। और यदि उस एज को पूरा कर ले जाती है भारतीय जनता पार्टी तो उसे लाभ होगा।
उस गैप को फिल कर लेगी तो निश्चित तौर पर बीजेपी को लाभ होगा। अजीत जी, आपसे एक फाइनल कमेंट जानेंगे। 2024 में ये उपचुनाव हो रहे हैं, ये किस तरह से फूलपुर आप दावा कर रहे हैं, 9 सीटों पर हो रहा है, और इसका क्या असर 2027 के आम विधानसभा चुनाव पर पड़ेगा?
देखिए, ये एक तरीके से सेमीफाइनल मान के चल रहे हैं, चाहे वो भाजपा के लोग हों चाहे सपा के लोग। और जिन मुद्दों को लेकर के समाजवादी पार्टी लोकसभा में आई थी वो मुद्दे बहुत प्रभावी रहे, जिससे हमारा गठबंधन, इंडिया अलायंस का गठबंधन 43 सीट जीतने में कामयाब रहा। वो मुद्दे हैं जैसे कि पेपर लीक आयोग बन चुका है, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग, यहाँ पर RO ARO की परीक्षा जो है लीक हुआ, पुलिस का पेपर बड़े पैमाने पर लीक हुआ, एक मिनट, और किस तरीके से 11 से 12 पेपर लीक हुए, और आज पुलिस विभाग के और पुलिस विभाग की महिला कांस्टेबल जो है सुरक्षित नहीं उत्तर प्रदेश में, कानपुर में उसके साथ बलात्कार हो रहा है, तो किस तरीके से आम महिलाएं उत्तर प्रदेश में सुरक्षित रहेंगी। NCRB का जो डाटा है कि महिलाओं के खिलाफ अपराध में उत्तर प्रदेश में बढ़ोतरी हुई, नंबर 1 पे पहुंच गया है। पहले राजस्थान था, अब उत्तर प्रदेश नंबर 1 पे पहुंच गया है। तो इस तरीके से हम कैसे कह देते हैं कि बीजेपी के लोग इतनी निर्लज्जता के साथ कि उत्तर प्रदेश में अपराध कंट्रोल हो गया जीरो टॉलरेंस के तहत? ऐसा कुछ नहीं है। अपराध है, किसानों के जो है आय दुगनी करने की बात थी वो नहीं हो पाई, और बेरोजगारी का मुद्दा हमने पूछा, और यहीं पर शिक्षा सेवा चयन आयोग 3 साल से नहीं बन पा रहा। लड़के आंदोलन कर रहे हैं कि नया विज्ञापन कम निकलेगा, पुराना विज्ञापन निकला था 3 साल पहले, जो विद्यार्थी फॉर्म भरे थे वो आज तक परीक्षा देने का मौका नहीं पा रहे। कितने लोगों की एज बढ़ जा रही है, ज्यादा हो जा रही है।
उपचुनाव को लेकर क्या दावा है? 9 सीटों को लेकर क्या दावा है?
हम 9 सीट पे लड़ रहे हैं और हम ही बीजेपी से लड़ रहे हैं, और बीजेपी को हराने का काम समाजवादी पार्टी ही करेगी।
2027 में क्या फर्क पड़ेगा?
2027 में समाजवादी पार्टी की सरकार बनने जा रही, चाहे जितना इनको बेईमानी करना हो, तंत्र मंत्र, ये पीडीए के लेखपालों को हटा लें, पीडीए के सेक्रेटरी को हटा लें, पीडीए के लोगों के एसडीएम को हटा लें, थानेदार को हटा लें, अधिकारियों को हटा लें, डीएम के जरिए अगर ये जीतना चाहते हैं, लेकिन 2027 के आम चुनाव में समाजवादी पार्टी की सरकार बनेगी।
संजय जी, इनके दावे पर क्या कहेंगे?
ये प्राइवेट डेवलपमेंट अथॉरिटी जो बना रखा है इन लोगों ने, निश्चित तौर पर हम कह सकते हैं कि इनके लिए चुनाव पर्व होगा, लेकिन हमारे लिए राष्ट्र का काम होता है। हम लोग पूरे 5 साल तक देश में जनता के बीच रहते हैं, किसी न किसी माध्यम जनता के बीच बने रहते हैं। इनके लिए चुनाव मायने रखता हो कि चुनाव आ गया, हम बीच में आके कूद गए, चुनाव के नाम पे ये महीना 15 में दिखाई पड़ते हैं, फिर 5 साल गायब हो जाते हैं।
27 का सेमीफाइनल है ये उपचुनाव,
कोई हम हर चुनाव को सेमीफाइनल नहीं फाइनल मान चलते हैं। हमारे लिए चुनाव राष्ट्र का काम है और हम चुनाव जीतेंगे, 9 के 9 सीट जीतने का दावा करते हैं। और 2027 नहीं तो 2047 तक हमारी सरकार रहने वाली है।
27 को क्या कहेंगे? 2047 तक दावा रहेगा। एक आप फाइनल कमेंट आपसे ले लेते हैं, इस उपचुनाव का 2027 के आम विधानसभा चुनाव पर क्या फर्क पड़ेगा?
मुझे नहीं लगता कोई फ़र्क पड़ता है, क्योंकि यह चुनाव मैं पहले बता चुका हूँ कि जो भी सत्ता में रहता है उसका प्रभाव रहता है अधिकारी पर, कर्मचारियों पर। इसके अलावा जनता चाहती कि जनता जानती है कि इस चुनाव का असर सरकार के बनने बिगड़ने से नहीं होता, तो स्थानीय मुद्दे हावी रहते हैं और जो पॉलिटिकल पार्टी सत्ता में रहती है उसका असर पड़ता है। हाँ, अगर जो मुद्दे हैं जिस एज से पीडीए के फार्मूले पर मुलायम सिंह ने जितनी सीट नहीं जीती उससे अधिक akhilesh yadav लेके चले, अगर वो मुद्दा जीवित रख पाते हैं तो जनता के बीच में आक्रोश बना रह पाता है तो निश्चित रूप से 2027 में बदलाव होने की संभावना दिखती है। यदि नहीं कर पाते हैं तो जो अन्य पार्टियां हैं, और अभी तो बहुत समय उसके लिए है, अभी कहना बड़ा मुश्किल है कि क्या हो सकता है।
ये उपचुनाव सेमीफाइनल है 2027 का, सत्ता सेमीफाइनल।
ये तो चलता रहता है, इसमें कोई दिक्कत। अभी तो एक उपचुनाव घोसी का हुआ था, उसमें बीजेपी हारी, राजस्थान हुआ, इसलिए कहा नहीं जा सकता कि सत्ता का ही उपचुनाव होगा, विपक्ष भी जीत सकता है।
क्या लगता है ये सत्ता का सेमीफाइनल है 2027 के चुनाव के पहले ये उपचुनाव हो रहे हैं?
नहीं, जैसे हमारे साथी संजय जी ने कहा जो है, निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी हमेशा से जो है अपना चुनाव फाइनल मान करके चलती है, तो ये कोई बहुत नया नहीं है। 9 सीटों का चुनाव है। हाँ, जैसा कि शैलेश जी ने कहा कि अगर जनता का आक्रोश लोकसभा के चुनाव को देखते हुए जिस तरीके से था, अगर वो जीवित रहा तो कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी को उसका नुकसान उठाना पड़ेगा।
तो निश्चित तौर पर जो फूलपुर की जनता है और जो वहाँ की मुद्दे हैं उस पर जनता 13 नवंबर को वोट करने जा रही है। लेकिन यहाँ पर जो मुद्दे हैं वो स्थानीय हैं और यहाँ पर सभी लोगों का ये मत है, खासतौर पर राजनीतिक विश्लेषकों का, कि दो ध्रुवी यहाँ पर चुनाव है। लेकिन समाजवादी पार्टी और बीजेपी की जीत के अपने अपने दावे हैं। बीजेपी जहाँ जीत की हैट्रिक लगाने के लिए चुनाव मैदान में डटी हुई है, वहीं समाजवादी पार्टी भी 2012 के बाद इस सीट पर खाता खोलने के जुगाड़ में है। हालांकि दोनों पार्टियों का ये दावा है कि इस सीट पर उनकी जीत होगी, लेकिन अब जनता जनार्दन को ही ये तय करना है कि विधायक किसे बनना है। सर्वेश दुबे, News 18 prayagraj.